आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बिहारी स्टाइल tengra machli की रेसिपी। इस मछली को आज हम बनाएंगे चूल्हे पे और आज के इस वीडियो में मैंने सारे टिप्स बताए हैं कि किस प्रकार से गांव में लोग मछली को धोते हैं, उसको फोड़ते हैं, फोड़ के साफ करते हैं और फिर इस मछली को बनाते हैं। तो चलते हैं आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
यहाँ पर मैंने डेढ़ किलो tengra machli लिया है और ये देखिए बिल्कुल अभी ताज़ा मछली है और देख के मतलब <laughs> कितना अच्छा लग रहा है ना हाथ में। और ये जो मछली है ना बहुत स्वादिष्ट बन के तैयार होती है, लेकिन समय बस लगता है थोड़ा सा इसे साफ़ करने में। और ये देखिए tengra machli में ना ये जो साइड में जो कांटा दिख रहा है ना ये बहुत शार्प होता है। मतलब जब हम इसे तोड़ते हैं, तोड़ के साफ़ करते हैं ना तो बहुत ध्यान देना पड़ता है, नहीं तो कई बार क्या होता है ना कि उंगली में ये चुभ जाता है। तो अब हम चलते हैं इसे साफ़ करने के लिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे ना कि इसका जो मुंडी है उसे काट के हटा देंगे। उसके बाद किनारे मैंने आपको जो कांटे दिखाए थे ना दोनों तरफ एक एक, उसे हम क्या करेंगे ना कि हाथ से इस प्रकार से तोड़ देंगे। बिहार में स्पेशली लोग फौसूल से ही मछली को काट के साफ़ करते हैं, ये देखिए, और बहुत ही आसानी से फौसूल से मछली कट जाती है। और मछली का जब आप मुंडी काटते हैं ना तो यहाँ पे थोड़ा सा गंदा होता है तो उसे आपको हटा देना है। इसी प्रकार से एक एक करके आपको सारी मछलियों को साफ़ करके तैयार करना है। तो अगर दो लोग मिल के करेंगे ना तो मछली जल्दी साफ़ हो जाएगी, नहीं तो अकेले अगर आप इसे साफ़ कर रहे हैं ना तो काफ़ी समय लग जाएगा। अब आपको क्या करना है कि मछली को अच्छे से रगड़ना है और इसे आप खुदरी जगह पे रगड़ेंगे ना तभी जाके ये अच्छे से साफ़ होगा। अगर खुदरी जगह नहीं है तो आप क्या करें ना कि जो सिलवट होता है ना उस पर भी आप इसे रगड़ सकते हैं, ये देखिए। और इसे हल्के हाथ से रगड़ें क्योंकि मछली में कांटे होते हैं ना, तो अगर आप जल्दी जल्दी रगड़ेंगे ना तो क्या होगा, कांटे हाथ में चुभ सकते हैं। तो सावधानी से इसे रगड़ें और बीच बीच में थोड़ा थोड़ा आप इसके ऊपर पानी भी डाल दीजिएगा। क्या होता है ना कि अगर हम मछली को नहीं रगड़ते हैं तो इसके ऊपर जो चोइंटा होता है मछली का, मतलब इसकी जो स्किन होती है वो नहीं निकलती है ना, तो मछली हमारी कड़वी लगती है। अब आप मछली को पानी में डाल दें और पानी में से इसे छान के निकाल लें। इस प्रोसेस को लगभग आपको सात आठ बार करना है जब तक कि पानी अच्छा साफ़ ना दिखने लगे। मछली अगर आप अच्छे से नहीं धोएंगे तो भी स्वाद अच्छा नहीं आएगा। मतलब आपको मछली बनाते समय मछली को पहले अच्छे से फोड़ना है, उसके बाद उसे रगड़ के साफ़ करना है और पानी में अच्छे से धोना है। इन सभी बातों का आपको ध्यान रख के ही इसे साफ़ करना है, तभी जाके आपकी मछली बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगी। और ये देखिए पानी पहले से काफ़ी साफ़ हो गया। पहले जब हमने मछली को धोया था तो पानी कितना गंदा था और यहाँ पे देखिए मछली के ऊपर एक अच्छी शाइनिंग आ गई है, मछली यहाँ पे अच्छे से साफ़ हो गई है। तो चलते हैं अब हम फटाफट से इस मछली को बनाने के लिए। तो यहाँ पे अब आपको मछली में डालना है आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, और एक छोटा चम्मच नमक। अब हम क्या करेंगे ना कि इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अब हम चलते हैं मसाले को पीस के तैयार करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने लगभग 50 ग्राम छिली हुई लहसुन की कलियाँ लिया है, एक बड़ा चम्मच सरसों के दाने, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च और एक छोटा चम्मच साबुत जीरा। 15 से 16 मैंने यहाँ पे सूखी लाल मिर्ची ली है, क्योंकि मछली जब तक थोड़ी सी तीखी नहीं बनेगी ना मज़ा नहीं आएगा। साथ ही साथ दो बड़े चम्मच साबुत धनिया। तो मसाले को हम पीसेंगे सिलबट्टे पे, क्योंकि बिल्कुल गांव स्टाइल आज की इस मछली को बना रहे हैं ना। तो मसाले को पीसने से पहले हम क्या करेंगे ना कि सिलबट्टे को पानी से अच्छे से धो के साफ़ कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे ना कि सभी साबुत मसाले को सिलबट्टे पे डाल देंगे। चाहे तो आप इसी मसाले को मिक्सी में पीस के भी मछली को बना सकते हैं, लेकिन सिलबट्टे पे पीसे मसाले का और मिक्सी में पीसे मसाले का बहुत अंतर आता है दोनों में। सिलबट्टे पे पीसने में थोड़ा सा मेहनत तो लगता है, लेकिन स्वाद लाजवाब आता है। तो मसाला पीसने से पहले कटोरी में थोड़ा सा पानी ले लें और बीच-बीच में थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के मसाले को आप पीसते जाएं। तो यहाँ पे मसाले को मैंने एक बार पीस लिया है, लेकिन मसाला अभी हमारा काफ़ी मोटा है ना, तो इसे हमें एक बार और पीसना पड़ेगा ताकि मसाला हमारा अच्छा बारीक हो जाए। तो अब हम क्या करेंगे ना कि मसाले को एक जगह इकट्ठा कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के दोबारा से हम मसाले को पीस लेंगे ताकि मसाला हमारा अच्छा महीन हो जाए। तो यहाँ पे मसाला हमारा पीस के तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे ना कि मसाले को एक जगह इकट्ठा कर लेंगे और इस प्रकार से मसाले को हम किसी बर्तन में उठा लेंगे। सिलवट पे थोड़ा सा पानी डाल के जो बचा हुआ मसाला है उसे भी हम कटोरी में उठा लेंगे। मसाला बिल्कुल भी नहीं वेस्ट करेंगे, बहुत मेहनत से पीसा है। तो यहाँ पे मसाला हमारा पीस के तैयार हो गया है और मसाला पीसने के बाद हमेशा हमें सिलवट को धो के रखना चाहिए, तो पानी से इसे धो दें। तो यहाँ पे मैंने चूल्हा जला लिया है और कढ़ाई भी यहाँ पे अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें तेल डाल देंगे। यहाँ पर मैंने लगभग 150 ग्राम सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है। गांव देहात में मछली बनाने के लिए स्पेशली सरसों के तेल का ही इस्तेमाल किया जाता है और सरसों के तेल में मछली का स्वाद बहुत लाजवाब आता है। तेल को यहाँ पे आप अच्छे से गर्म होने दें और तेल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि जो हमने मछली में नमक हल्दी डाल के रखा था ना पहले ही, उसे एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इस मछली को गर्मा-गर्म तेल में डाल देंगे। इस मछली को यहाँ पे हमें डीप फ्राई करना है क्योंकि इस मछली में काफ़ी कांटे होते हैं। अगर आप इसे डीप फ्राई नहीं करेंगे, डायरेक्ट ऐसे ही मसाले में भुन के बना देंगे ना, तो आप इसे खा नहीं पाएंगे, कांटे आपके मुंह में चुभेंगे। और क्या होता है ना कि जब हम इसे डीप फ्राई करके निकाल लेते हैं तो इसके जो कांटे होते हैं ना वो मुंह में चुभते नहीं हैं। तो इसी रीज़न से इस tengra machli को हमें डीप फ्राई करके बनाना पड़ता है।
मछली को डालने के बाद आपको तब तक नहीं छूना है जब तक कि ये नीचे से हल्के से सिक ना जाए। डालने के तुरंत ही बाद अगर आप इसमें छलनी या चम्मच लगाएंगे ना तो ये चिपक जाएगा। ये देखिए, और जब ये हल्का सा सुनहरा हो गया है तो मैंने इसे पलट दिया है और कितनी आसानी से पलट जा रहा है, बिल्कुल भी मछली कढ़ाई में चिपका नहीं है। मछली को यहाँ पे मैंने दोनों तरफ से अलट पलट के अच्छा सुनहरा होने तक फ्राई कर लिया है और ये देखिए कितना अच्छा क्रिस्पी हो गया है। तो इसे अब हम क्या करेंगे कि कढ़ाई में से निकाल लेंगे। सेम इसी प्रोसेस से हम बची हुई मछली को भी थोड़ा-थोड़ा गरम-गरम तेल में डाल के फ्राई करके निकाल लेंगे। और ये देखिए मछली हमारी यहाँ पे कितनी क्रिस्पी दिख रही है। चाहे तो इसे आप यहाँ पे ऐसे ही खा सकते हैं। तो सारी मछली को यहाँ पे मैंने फ्राई करके निकाल लिया है। अब हम चलते हैं तड़का लगाने के लिए। तड़के में यहाँ पे आपको डालना है एक छोटा चम्मच सरसों के दाने और 10 से 12 मेथी के दाने। जैसे ही सरसों और मेथी अच्छे से चटकने लगे, यहाँ पे आप पिसा हुआ मसाला डाल दें। कटोरी में थोड़ा सा पानी डाल के जो बचा हुआ मसाला है उसे भी हम कढ़ाई में डाल देंगे। मसाले में हमने हल्दी नहीं पीसा था तो एक छोटा चम्मच यहाँ पे आप हल्दी पाउडर डाल दें और डेढ़ छोटे चम्मच नमक डाल दें। नमक यहाँ पे मैं दिखाना स्किप कर गई हूँ, तो नमक यहाँ पे आप स्वाद के अनुसार डाल लें। साथ ही साथ एक बड़े आकार का कटा हुआ टमाटर डाल दें। अब आप मसाले को 10 से 12 मिनट तक भून लें। अगर गैस पे पका रहे हैं ना तो गैस का आंच मीडियम से लो के बीच में रखें। तो मसाले को भूनते हुए यहाँ पे मुझे लगभग 10-12 मिनट हो गए हैं। मसाला यहाँ पे हमारा अच्छे से भुन गया है, टमाटर अच्छे से पक गए हैं। तो अब आप यहाँ पे पानी डाल दें। तो लगभग यहाँ पे मैं डेढ़ कटोरी पानी डाल रही हूँ। और ये जो मछली है वो थोड़ी सी लटपटी ही अच्छी लगती है, ज़्यादा ग्रेवी वाली ये मछली नहीं बनती है। और स्पेशली इस मछली को रोटी के साथ सर्व किया जाता है। तो यहाँ पे ग्रेवी में उबाल आना शुरू हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि जो हमने मछली फ्राई करके रखा था ना उसे हम डाल देंगे। मसाले के साथ हम इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि मसालों का जो फ्लेवर है वो मछली में अंदर तक अच्छे से आ जाए। गैस पे पका रहे हैं तो गैस का आंच धीमा कर दें और धीमी आंच पे 3-4 मिनट इसे और पका लें। मसाला हमारा भुना हुआ है, मछली को भी हमने फ्राई किया है, तो इसे यहाँ पे बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे मछली हमारी बन के तैयार हो गई है और आप देख सकते हैं कि मछली कितनी मतलब लजीज दिख रही है और इसमें बहुत हल्की सी ग्रेवी है। तो ये हमारी गर्मा गर्म मछली तैयार है सर्व करने के लिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको भी पसंद आई हो। और मछली को देख के आ रहा है ना आपके मुंह में भी पानी, मतलब मुझे तो कंट्रोल भी नहीं हो रहा है। तो मैं चलती हूँ इस मछली का आनंद उठाने अपने परिवार के साथ। आप भी बनाएं, खाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ रेसिपी मंत्रा में। तब तक के लिए बाय बाय।